क्रिकेट की इंसाइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बैल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें क्रिकेट की एक्स्क्लूसिव खबरें टीम इंडिया वेसंडीज में है और शांदार खेल दिखा रही है टीट्वेंटी सिरीज में भारत ने हर मोर्चे पर वेसंडीज की टीम को पचार दिया और यंगस्टस ने तो कम माल का खेल दिखाया अब इंटरेनेशनल लेवल पर अपना करियर शुरू ही कर रहे कुनाल पांडिया ने बेहतरीन खेल दिखाया और उन्हें मैन अफ़ द सिरीज का खिताब भी दिया गया कुनाल को इतनी बड़ी सफलता मिली तो छोटे भाई हार्दिक ने भी बड़ा एलान कर दिया वहीं बाद में रोहित शर्मा भी बीच में कूद गए तो क्या कहा हार्दिक ने और फिर रोहित ने क्या कर लिया आपको सब कुछ बताते हैं आप भी वीडियो को शेयर करें साथ ही कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर दे तो कुणाल पांडिया को दूसरे T20 मैच में मैं अप दे मैच चुना गया था तो सिरीज खत्म होने के बाद मैं अप दे सिरीज भी कुणाल पांडिया ही बने कुनाल ने अपने खेल से हर किसी को प्रभायत किया और बड़े भाई की सफलता पर तो हार्दिक पांडिया बल्लियों चलने लगे हार्दिक ने पहले ट्वीट किया कि टीम इंडिया ने शांदार खेल दिखाया और कुनाल को मैंनब्द सिरीज मिला हार्दिक ने लिखा मुझे तुम पर गर्व है बड़े भाई अब इतना तो ठीक था लेकिन इसके बाद हार्दिक पांडिया ने ये भी एलान कर दिया कि अगर दो ओल्रांडर्स की टीम में जगह नहीं बनती है तो वो अपनी जगह बड़े भाई कुनाल को देने को तयार है अब हार्दिक पांडिया के इस बड़े ओफर के बाद खुद रोहित शर्मा का भी बयान आया है पहले वन्डे मैच से पहले रोहित शर्मा ने प्रेस कॉनफेंस की और उनसे पूछा गया कि उनके मुंबई इंडियंस के साथ ही कुनाल ने शांदार खेल दिखाया तो आप इस पर क्या कहेंगे तो रोहित ने कहा कि कुनाल एक जैन्यून और और हार्दिक की वापसी के बाद कुनाल और हार्दिक का कॉम्बो मुंबा इंडियन्स के बाद अब टीम इंडिया के लिए भी बोनस साबित होगा यहीं रोहित ने एलान कर दिया कि दोनु भाई अब जल्दी टीम इंडिया के लिए खेलेंगे और लगातार खेलते रहेंगे अब हार्दिक ने तो बड़े भाई के लिए बड़े बलिदान का एलान कर दिया था लेकिन रोहित ने साफ कर दिया कि जल्दी दोनु टीम में साथ साथ केलेंगे जो कि बेतरीन कॉम्बिनेशन होगा तो आप भी चाहते हैं कि कुणाल और हार्दिक एक साथ टीम इंडिया में खेलें तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर बताएं साथी साथ वीडियो को शेर करना बिल्कुल न भूलें फ्लेम मीडिय रिपोर्ट